Hey guys welcome to my YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं Ben 10 यूनिवर्स के कुछ ऑसम करैक्टर्स की बैटल के बारे में, और ये बैटल होगी मार्वल यूनिवर्स के कुछ ऑसम करैक्टर्स के साथ। तो यहाँ पे मैं आप लोग को उनके नेम बता देता हूँ। मार्वल यूनिवर्स से जिन करैक्टर्स को मैं इंक्लूड करने वाला हूँ वह Thanos एंड Dr. Strange. वहीं पे Ben 10 यूनिवर्स से जिनको इंक्लूड करने वाले हैं वह ProfessorPeradox जो कि टाइम में ट्रेवल करते हैं, और Ben 10000 जो कि हमें Ben 10 ओमनिवर्स में देखने को मिला था। तो ये वाली वर्सेस बैटल काफी ज्यादा यूनिक एंड ऑसम होने वाली है, क्योंकि ये चारों करेक्टर अपने अपने यूनिवर्स के काफी पावरफुल बींग्स हैं। और गाइज यहाँ पे Thanos के पास इन्फिनिटी गाउंटलेट को भी हम लोग इंक्लूड करेंगे। तो अगर आप लोग भी ये जानना चाहते हो कि इस बैटल का विनर कौन होगा तो इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियो देखने को मिलती रही। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की हमारी इस ऑसम वीडियो को। तो सबसे पहले इनकी पावर एंड एबिलिटी के बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद बैटल का डिसीजन लेंगे। और याद रखना गाइज, यहाँ पे कोई वन ऑन वन कंपैरिजन नहीं होने वाला। यहाँ पे चारों करैक्टर्स की जो बैटल है एक साथ होगी और इनमें से जो ज्यादा पावरफुल होगा वो जीत जाएगा। पहले बात कर लेते हैं मार्वल यूनिवर्स के Dr. Strange और Thanos के बारे में। तो Dr. Strange मार्वल यूनिवर्स के एक ऐसे कैरेक्टर है जिनके पास मैजिकल पावर्स है और वो अपने मैजिक और स्पेल्स का यूज करके काफी पावरफुल बन जाते हैं। Dr. Strange यहाँ पे पोर्टल क्रिएट कर सकते हैं, किसी को भी कहीं पे भी टेलीपोर्ट कर सकते हैं और लाइट की स्पीड से ट्रेवल कर सकते हैं। Dr. Strange जो है रियलिटी को मैनिपुलेट कर सकते हैं और ये डीमन से पावर लेके अपनी पावर्स को काफी ज्यादा बढ़ा सकते हैं। लेकिन जब भी ये डीमन से पावर लेते हैं उस टाइम पे इनको एक कीमत चुकानी पड़ती है, उसके बाद ये उन पावर्स का यूज कर पाते हैं। कीमत चुकाने की वजह से Dr. Strange डीमंस की पावर का कुछ ही लिमिट तक यूज कर पाता है। वहीं पे बात कर ली जाए Thanos की, तो Thanos मार्वल यूनिवर्स में एक ऐसा कैरेक्टर हमें देखने को मिला जिसने छह इन्फिनिटी स्टोन्स को हासिल किया और उसका पावर लेवल काफी ज्यादा बढ़ गया। इन छह स्टोन्स का यूज करके Thanos कुछ भी कर सकता है, किसी की सोल को चुरा सकता है, किसी को इजिली खत्म कर सकता है और रियलिटी तक को मैनिपुलेट कर सकता है। उसका स्ट्रेंथ लेवल काफी ज्यादा बढ़ चुका है और एमसीयू में हमें देखने को मिला कि अपनी एक स्नैप से उसने आधे यूनिवर्स को ही खत्म कर दिया था, जिससे आप लोग अंदाजा लगा सकते हो कि Thanos का power level with infinity stone कितना ज्यादा है। बात करते हैं Ben 10 यूनिवर्स के दोनों कैरेक्टर के बारे में। पहले बात करते हैं ProfessorPeradox की, जो हमें देखने को मिले थे Ben 10 एलियन फोर्स में। उसके बाद Ben 10 के हर एक सीजन में हमें ये देखने को मिलते आ रहे हैं। अगर इनकी पावर्स की बात करें तो गाइस ये एक टाइम ट्रेवलर है जिनके पास टाइम पावर्स है। अपनी टाइम पावर का यूज करके टाइम में आगे पीछे कहीं पे भी जा सकते हैं और एक टाइम पे ये कहीं पे भी प्रेजेंट हो सकते हैं। इनका पावर लेवल काफी ज्यादा है और ये Ben 10 को हमेशा रास्ता दिखाने का काम करते हैं। वहीं पे बात कर ली जाए Ben 10000, जो कि हमें Ben 10 ओमनिवर्स में देखने को मिला था। इसके पास बायो ओमनिट्रिक्स है जिनका यूज करके ये फ्यूजन एलियंस को क्रिएट करता है और इसका अब तक का सबसे पावरफुल एलियन हमें देखने को मिला था एटॉमिक एक्स, जिसके पास आधी एलियन एक्स की पावर थी और आधी जो है एटॉमिक्स की पावर थी। अब बात करते हैं कि इनमें से कौन ज्यादा पावरफुल है। तो देखो गाइज, यहाँ पे अगर ये दोनों करेक्टर आपस में एक एक के साथ बैटल करते हैं, जैसे कि Dr. Strange ProfessorPeradox के साथ बैटल करते हैं, तो यहाँ पे Dr. Strange और ProfessorPeradox को इजीली हरा सकते हैं। हमें पता है कि Dr. Strange के मुकाबले ProfessorPeradox का बैटल स्टाइल ज्यादा यूनिक नहीं है। ProfessorPeradox को जो है Dr. Strange अपनी पावर्स का यूज करके या अपने स्पेल्स का यूज करके इजीली कुछ ही मिनटों में हरा सकते हैं। चाहे ProfessorPeradox टाइम में ट्रेवल करे, उस टाइम पे भी Dr. Strange जो है अपनी पावर्स का यूज करके इजीली जो है ProfessorPeradox को हरा सकते हैं। वहीं पे गाइस Thanos अपने इन्फिनिटी स्टोन्स की पावर्स का यूज करके Ben 10000 को जो है रियलिटी से इरेज करने की कोशिश करेगा, तो यहाँ पे वो ऐसा कर सकता है। लेकिन गाइज अगर Ben 10000 अपनी बायो ओमनिट्रिक्स का यूज करके पहले से एटॉमिक्स में ट्रांसफॉर्म है, तो यहाँ पे गाइज Thanos उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि एटॉमिक एक्स की जो इकलौती वीकनेस है वो है क्रोनोसेपियन टाइम बॉम्ब। तो यहाँ पे वो Thanos के पास है नहीं और एटॉमिक एक्स का Thanos कुछ बिगाड़ नहीं सकता। अब बात करें एटॉमिक एक्स की पावर के बारे में, तो एटॉमिक एक्स चाहे तो Thanos को इजिली जो है रियलिटी से रिमूव कर सकता है और Thanos कुछ भी नहीं कर पाएगा। तो एटॉमिक एक्स के सामने Thanos का पावर लेवल कुछ भी नहीं है, चाहे उसके पास इन्फिनिटी स्टोन्स भी हो, क्योंकि हमें पता है कि एटॉमिक एक्स भी इजीली यूनिवर्स तक को डिस्ट्रॉय कर सकता है और रिक्रिएट भी कर सकता है। तो यहाँ पे Thanos को जो है एटॉमिक एक्स इजीली हरा सकता है। अब बात रही Dr. Strange और एटॉमिक एक्स की। देखो Dr. Strange को अपने स्पेल्स का यूज करने के लिए पहले उनको बोलना पड़ता है, उनके बाद ही उनकी पावर्स का वो यूज कर पाते हैं। लेकिन एटॉमिक एक्स को ऐसा कुछ भी नहीं करना पड़ता, वो इजिली जो है अपनी पावर्स को बिना बोले भी यूज कर सकते हैं, बस उन्हें माइंड में सोचना होता है। और अगर Dr. Strange यहाँ पे डीमन से भी पावर लेते हैं तो उनको पहले कीमत चुकानी पड़ेगी, जिसके बाद वो और ज्यादा वीक हो जाएंगे। और यहाँ पे गाइज उसके बाद Dr. Strange को जो है आराम से एटॉमिक एक्स हरा सकता है। तो यहाँ पे इन दोनों की बैटल में मैं इजिली जो है एटॉमिक एक्स को पिक करना चाहूंगा कि एटॉमिक एक्स जो है इजिली Thanos और Dr. Strange को हरा सकता है। इस पे आप लोग का क्या कहना है कमेंट करके मुझे बताना। अगर आपके माइंड में भी कोई पॉसिबिलिटी निकल के आई है जिसकी वजह से Thanos या Dr. Strange भी जीत सकते हैं तो वो भी कमेंट करके बता देना। तो गाइस आज की हमारी ये वाली वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी और भी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो चलिए फिर मैं मिलूंगा आपसे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग पहले अपलोड की गई सारी वीडियोस देख लेना, वो काफी ज्यादा औसम है, एक बार चेकआउट जरूर करना।